गाइजिया लास्ट वीडियो में आपको HP का एक mini desktop PC आपको दिखाया था जोगी मात्रिवा ने 300 रूपर पर्चेस किया था मैंने आपसे बताया था कि इसी वीडियो का पर सेकंड पार्ट लेकर आने वाला हूं जिसमें हम गेम टेस्ट करेंगे इसके अंदर YCT का तो फाइनली अब मैं लेखे आज चका हूं जिसमें हमने विंडो को स्टॉल किया चाप बहुत मसरकत करनी पड़ी इसमें विंडो एक्सपी को स्टॉल करने के लिए तो पहले तो मैं आपको यह दिखायता हूं पहले हमारा कहां तक हमने यूज किया था तो यहां पर इसका खुद की जो विंडो थी जो आई थी हमारे पास वह हमने इसमें रन की थी लेकिन जब हमने देखा कि इसमें और कोई हार्डिस नह आना है तो एक भाई के पास पड़ा हुआ था उसने फिरी है उसमें दिया मुझे और मेरे पास भी एक बहुत अच्छा कलेक्शन था पहले सीडियो का जिसमें बहुत सारी विंडो की ऑपरेटिंग जिस्टम की सीडि पड़ी है तो पहले मैं इसके बारे मतारे मताईता हू है बहुत पहले का था है दूसरा जो इंपॉर्टन हमारे पास जो पार्ट से वह है यह हमारे पास हम लैप्टॉप विया हांडेस्ट हम यूज के नहीं है उसका केस है थी पॉन पांच ला हलाकि उसका यूज होगा तो यह मैंने एक लैप्टॉप की रख लिए एक सो बीच वेली होने वाली है यह पुराने मेरे पास पड़े यह थी तो उसी को हम यूज करेंगे अब और यहां पर जो हमारे पास जो सेकंड इंपॉर्टन चीज होगी वो कि हमारी पैंड्राइब अगर कहीं पर सीडी के तरफ से कोई दिक्कात आया थी है तो फिर हम पैंड्राइब से उसको इस्टॉल करेंगे विंड्व एक्सपी को तो अब यहां पर जो हमारा नेक्स्ट आने वाला वो है मेरा सीडी का बैंग तो इस तो यह बहुत प्रानी सीडी ओ कलेक्शन इरे पास रखा हुआ है इसमें सभी टाइब के ऑपरेटिंग सिस्टम की पहले हम सीडी यूज करते थे तो वह सारा बना हुआ था तो यह काम आ गया तो मैंने सोचा कि क्यों ना इन सीडी ओ से विंडो को इस्टॉल किया जाए मुकाबले पैंड्राइब के तो हम यहां से आज जो विंडो पराने डाइब के जो भी थे और पहले सी प्री स्टॉल है तो मैं आपको दिखाता हूं इसे सेट अप करके अब इन सारी चीचों का हमारे पास ऑप्शन है तो इस सारी चीची हमारे पास होना कंपल सिरी था इसमें तो सारा मैंने कलेक्ट किया और अब हम अपने सेट अप यहार कर लेते हैं जिसमें हमारा जो मिनी सिस्टम होने वाला है उसे हम लगा लेते हैं और बाकी सारे कनेक्शन इस पर कर लेते हैं तो से लोग फड़ा फड़ दिखाता हूं तो यहां पर मैंने सारे कनेक्शन कर लिए हैं यहां पर मैंने कर दिया आप देखो आप यहां प पहले यूज़ हुआ करता था यह क्लाइंट मिनी सिस्टम है एच पी की तरब से यह थिंट क्लाइंट बोला जाता इसे तो यह जातर ओफिसों में यूज़ हुआ करता था जहां पर यह नेट्रोक के थुरू एक अधर सर्वर के साथ कनेक्ट होते थे उसमें क्या होता था कि यह नेट्रोक के थुरू ही सारा काम होता था और इसमें खुद की एक एमेडिट विंडो एक्स भी डाली जाती थी इससे क्या है बेसिक जो काम हुआ करते थे जैसे बैंक का जो काम है वेबसाइट ओपन करना पर उतना ही बेसिक काम होता था इसमें हार्ड डिस्क के भी स्टॉल होना हमारे स्टार्ट हो गई है अब दोस्तों मैं आपसे पर्सनली तो रेकमन नहीं करूंगा कि इस टाइप के सिस्टम को आप सेकिंड बिलो चाहे तीन सो रुपे मिले क्योंकि मुझे बहुत प्रॉलम आई है इसको चलाने में मैं भी आपको स्क्रीन शॉट कितरी बार मुझे यह टाइप का एरर आया विंड़ो स्टॉल करने में विंड़ो स्टॉल आप यह समय लिए मैं बहुत टाइम से लगा रहा तब जाके विंड़ो स्टॉल इसमें होगी पता नि इसके आर्डवर में इसू था क्या था यह ले नहीं रहा था क्योंकि यह बह है बार बर आया तो मैंने लागा था फिर ट्राइ किया और फिर फाइनल जाटके विंड़ो स्टॉल होने का स्टार्ट हो गया तो यहां पर आप हमारे पास देख़ो पार्टिशन आ गए तो नीची जो डी टाइप कर तो पार्टिशन है यह एक सो बीस जीबी को सपोर्ट क है उपर जो आ रहा है वो रैम को दिखा रहा है तो यहां पर मैं एंटी एफ से फॉर्वर्ट कर देता हूं से कुईक फॉर्मेट के लिए और एफ बटन प्रेस कर देंगे तो यहां पर फॉर्मेटिरिंग स्टार्ट हो जाएगी अब इसमें जो भी टाइम लेगा दोस्तो विंड़ो स्टाल होने में भी बहुत टाइम लगाया और सभी बताऊं सबस् carrot हमया इसमें हुआ मेरे साथ द्राइवर डूनना ड्राइवर डूनने में इतनी हलत करा हूं मैंने बहुत सारे multiple drivers मैंने इसमें यूज़गे क्योंकि मेरे पास 845 जी आव他श बहूँआ खिन्ठ था कि वो ज़्यादा हीट होता है पना नी वो क्या था क्या नी पर पहले हम जातर इंटेल ही यूज़ करते थे तो वहाँ पर मैंने बहुत सारे में आकर मिलता भी है तो उसका कोई ज्यादा फायदा है नहीं टेस्टिंग परपसे लेना चाहो तो यूज़ कर सकते हो बाकी बहुत प्रिकार है बहुत परिशान करते है आज के टाइम में इसका ना तो कोई विंडो मिलता है ना इसके ट्राइवर्स मिलते हैं ड्राइवर न कनेक्शन हम यूज़ करते हैं सिक्योर्टी के लिए और इसमें एक्सवी के अंदर जो मैक्सिम सिक्योर्टी यह सपोर्ट कराता है या फिर कनेक्टिविटी बनाता है वो डव्लू पीए तक है सिर्फ अब यहां पर फिर आपको पूरा वाई-पाई चेंज करना पड़ेग है जो चलो हमारी फाइनरी जो विंटो है वो स्टॉल जो प्रोसेस हो और में आपको डारेक्टि आगए प्रोसेस करा देता हूं ताकि आप डारेक्स देख पाएं तो यहां पर मैंने विंड्व से स्टॉल हो गई है अभी थोड़ा सा स्टाटिंग चल आए उसके बाद मैं आपको पूरा दिखाऊंगा कि window xp मैंने पूरी install कर दी है और यहाँ पर मैंने सारे ड्राइवर्स वागरा डाल दी है ताकि बाद में प्रॉल्म ना हो सारी चीज मैंने यहाँ पर install कर दिया रिस्टॉल करने के बाद वाइस सिटी हमने यहाँ पर install कर लिया है अब इक हम वाइस सिटी को टेस्ट करेंगे अगर आप इसके लावा भी कोई और पुराने गेम देखना चाहते हैं जो इस पे चलते थे जैसे डैसर स्ट्रॉम हो गया बैटल फीड नाइंटीन फर्टी टू ऐसा भी गेम आया था तो वह आप देखना तो यहाँ पर आपको दिखा रहा हूं कि यहाँ पर install अपने कर दिया है अब इसे रन करने का टाइम आएगा तो अभी हम रन कर लेते हैं और रन करने पर मैं इस पर डबल क्लिक कर देता हू डबल क्लिक करने पर हमारा सिंप्ली रहन हो चाहाएगा और अब हमारा जो पुराना जी टीए वाइस सिटी गेम था जो की all टाइम फेवरेट गेम रहा है हम सब का हम सबने कभी न कभी बच मांद में प्ले किया ही था हो आज गेम हम यहाँ पर प्ले कर रहे है वो भी पुर मिलेंगे ठिक हैं एंड बाइ मिलें एंड बाइ झाल झाल झाल